Huberman lab hindi podcast में आपका स्वागत है, जहां हम विज्ञान और हर रोज की जिंदगी के लिए विज्ञान आधारित उपकरण पर चर्चा करते हैं। आज के पॉडकास्ट के लिए हम बात करने वाले हैं nervous system के भागों की लिस्ट के बारे में। अब ये बोरिंग लग सकता है, लेकिन ये टुकड़े हैं जो मिलकर सब कुछ बनाते हैं। आप अपने जीवन के अनुभव के बारे में क्या सोचते हैं, आप जो महसूस करते हैं, जो आप कल्पना करते हैं, और आप क्या हासिल करते हैं, इन्हीं से भागों पता चलता है। वह भागों की लिस्ट वास्तव में अविश्वसनीय है क्योंकि इससे जुड़ा एक इतिहास है जो वास्तव में सभी प्रकार की चीजों के लिए एक खिड़की प्रदान करता है, जैसे इंजीनियरिंग, युद्ध, धर्म की तरह। तो मैं आपके साथ भागों की लिस्ट साझा करने जा रहा हूं। इससे पता चलता है जीवन के उन कुछ अन्य पहलुओं के दृष्टिकोण के माध्यम से कि आप कौन हैं। nervous system की खोज का इतिहास। इस पॉडकास्ट के अंत तक मैं वादा करता हूं कि आप बहुत कुछ समझने वाले हैं, जैसे कि आप कैसे काम करते हैं और उस ज्ञान को कैसे लागू करें, इसके बारे में थोड़ी सी कहानी होने जा रही है उन लोगों के बारे में जिन्होंने ये विशेष खोजें की। थोड़ी तकनीकी भाषा होगी, इससे बचने का कोई उपाय नहीं है, लेकिन अंत तक आपके पास एक सेमेस्टर से अधिक ज्ञान होगा कि nervous system कैसे काम करता है। इसलिए शुरू करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स। मैं एक डॉक्टर नहीं हूं, यानी मैं कुछ भी प्रिस्क्राइब नहीं करता। मैं एक प्रोफेसर हूं, इसलिए कभी-कभी मैं चीजों का दावा करूंगा। वास्तव में मैं बहुत सी बातों का दावा करता हूं। हम कुछ बुनियादी कामकाज के बारे में बात करने जा रहे हैं, जैसे nervous system के हिस्से, लेकिन हम ये भी बात करने जा रहे हैं कि उस ज्ञान को कैसे लागू किया जाए। आपकी स्वास्थ्य सेवा, आपकी भलाई आपकी जिम्मेदारी है, इसलिए जब भी हम टूल्स की बात करते हैं, कृपया इसे उस जिम्मेदारी से फिल्टर करें। यदि आप कोई नया उपकरण या अभ्यास ट्राई करने जा रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर से जरूर बात करें। तो चलिए बात करते हैं nervous system की। कारण मैं nervous system कहता हूं न कि ब्रेन। ऐसा इसलिए है क्योंकि आपका दिमाग वास्तव में सिर्फ एक टुकड़ा है इस बड़ी और अधिक महत्वपूर्ण चीज का जिसे हम nervous system कहते हैं। nervous system में आपका ब्रेन और आपकी रीढ़ की हड्डी शामिल है, बल्कि आपके ब्रेन, आपकी रीढ़ की हड्डी और आपके शरीर के अंगों के बीच के सभी संबंध भी इसमें यह भी शामिल है, जो बहुत महत्वपूर्ण है। आपके अंगों के बीच सभी संबंध जो आपकी रीढ़ की हड्डी और ब्रेन पर वापस जाते हैं। तो ये सोचने का तरीका कि आप हर स्तर पर कैसे काम करते हैं, आपके जन्म के वक्त से लेकर आपके मरने के दिन तक, सब कुछ जो आप सोचते हैं, याद करते हैं, महसूस करते हैं और कल्पना करते हैं, यह आपके nervous system का निरंतर लूप है जो आपके ब्रेन, रीढ़ की हड्डी और शरीर के बीच संचार का है। वास्तव में हम उन्हें अलग भी नहीं कर सकते। यह एक कंटिन्यूअस लूप है। आपने मोबियस स्ट्रिप नाम की किसी चीज के बारे में सुना होगा। एक मोबियस स्ट्रिप लगभग एक असंभव तरह की चीज होती है। ये कोई भी एंगल हो सकता है। इसे देख के आप यह नहीं बता सकते कि यह कहां से शुरू होता है और कहां समाप्त होता है।
और इसी तरह आपका nervous system बनता है। वो संरचना है जो आपको अनुमति देती है, उदाहरण के लिए, इम्यून सेल्स को तैनात करते हैं, उन कोशिकाओं को मुक्त करने के लिए जो संक्रमण को मार देंगी जब आप संक्रमण की उपस्थिति में हों। ज्यादातर लोग में सोचते हैं कि यह इम्यून सिस्टम का काम है, लेकिन वास्तव में यह आपका nervous system है जो आपकी तिल्ली जैसे अंगों को बताता है मारने वाली सेल्स को छोड़ने के लिए जो जाकर शिकार करती है, जैसे विषाणु जो आक्रमणकारी हैं और उन्हें निगल जाते हैं। यदि आपको पेट में दर्द है, उदाहरण के लिए, आपको लगता है कि आपके पेट में, लेकिन यह वास्तव में आपका nervous system है जिससे पेट दर्द हो रहा है। इसका दर्द वाला पहलू एक nervous system की विशेषता है। इसलिए जब हम अनुभव के बारे में बात करना चाहते हैं या हम इस बारे में बात करना चाहते हैं कि किसी भी तरह से अपने आप को कैसे बदला जाए, हमें वास्तव में पहले nervous system के बारे में सोचने की जरूरत है। कहना उचित है कि nervous system नियंत्रित करता है शरीर के अन्य सभी जैविक तंत्र, और यह उन अन्य जैविक प्रणालियों से भी प्रभावित होता है। तो अगर हम nervous system के बारे में बात कर रहे हैं, हमें इस बारे में थोड़ा स्पेसिफिक होना चाहिए कि हमारा क्या मतलब है। ये सिर्फ तारों का इतना बड़ा फंदा नहीं है। दरअसल इससे जुड़ा एक दिलचस्प किस्सा है क्योंकि 1800 से 1900 के दशक के मोड़ पर यह वास्तव में माना जाता था कि हमारा nervous system केवल एक विशाल सेल है। लेकिन दो दोस्तों, ये नाम महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन उनकी महत्वपूर्ण खोज के लिए रैमोन वाई काजल, एक स्पैनियर्ड, कमिलो गोल्जी, एक इटालियन लड़का, ये पता लगाया कि nervous system को कैसे लेबल या दाग दिया जाए। एक तरह से पता चला कि हम वास्तव में इन खरबों छोटी कोशिकाओं से बने हैं, नर्व सेल्स जिन्हें न्यूरॉन कहते हैं। ये सिर्फ एक नर्व सेल है। उन्होंने ये भी देखा कि वे नर्व सेल्स एक दूसरे को टच नहीं कर रही थी। वे वास्तव में छोटे अंतराल से अलग हैं, और उन छोटे अंतरालों के बारे में आपने पहले सुना होगा, उन्हें साइनैप्सेस कहा जाता है। वे साइनैप्सेस हैं जहां रसायन होते हैं, एक न्यूरॉन से एक तरह से थूक दिया जाता है या उल्टी कर दी जाती है, और फिर अगला नर्व सेल उन रसायनों का पता लगाती है और फिर बिजली को इसकी लंबाई से नीचे कर देता है अगले नर्व सेल तक और उसके आगे। तो वास्तव में आपके शरीर और आपके विचारों के बारे में सोचने का तरीका इसमें कुछ भी रहस्यमय नहीं है। तुम बिजली के प्रवाह हो इन विभिन्न नर्व सेल्स के बीच, और निर्भर करता है कि कौन सा नर्व सेल सक्रिय है। जैसे हो सकता है कि आप अपना हाथ उठा रहे हो या अपना हाथ नीचे कर रहे हो। आप कुछ देख रहे होंगे और समझ रहे होंगे कि यह लाल है या आप कुछ देख रहे होंगे और यह मानते हुए कि यह हरा है। ये सब निर्भर करता है कि एक निश्चित क्षण में कौन से नर्व सेल्स इलेक्ट्रिकली एक्टिव है। लाल या हरे रंग को समझने का उदाहरण अच्छा उदाहरण है क्योंकि अक्सर दुनिया का हमारा अनुभव ऐसा लगता है जैसे ये इन चीजों से बाहर है, वास्तव में हमारे अंदर हो रहे हैं। लेकिन nervous system की भाषा सिर्फ बिजली है। ये किसी प्रकार के मोर्स कोड या शब्दांश और व्यंजन और भाषा के स्वर की तरह है। ये सिर्फ इस बात पर निर्भर करता है कि वे कैसे इकट्ठे होते हैं, किस क्रम में। और इसलिए ये हमें लाता है nervous system कैसे काम करता है, इस मुद्दे पर। Nervous system कैसे काम करता है, इसके बारे में सोचने का तरीका यह है कि हमारे अनुभव, हमारी यादें, सब कुछ एक पियानो पर चाबियों की तरह है, एक विशेष क्रम में बजाया जा रहा है।
अगर मैं एक विशेष क्रम और एक विशेष तीव्रता के साथ में पियानो पर चाबियां बजाता हूं, वह एक दिया हुआ गीत है। हम उसे दिए गए अनुभव के अनुरूप बना सकते हैं। ये वास्तव में वो कुंजी नहीं है, आप जानते हैं, यह एक गाना है। ये गीत का सिर्फ एक हिस्सा है। तो जब आप ये सुनते हैं, आप जानते हैं, उदाहरण के लिए हिपोकैम्पस नामक एक ब्रेन का पार्ट है जो वहां है, वह मेमोरी में शामिल है। खैर, यह मेमोरी में शामिल है, लेकिन ऐसा नहीं है कि यादें वहां जमा हो जाती हैं। तुम्हें पता है, वाक्य। वे वहां न्यूरॉन्स में बिजली के पैटर्न के रूप में जमा होते हैं। जब दोहराया जाता है तो आपको समझ में आता है कि आप उस चीज को फिर से अनुभव कर रहे हैं। वास्तव में देजा वू, आप जो अनुभव कर रहे हैं वो बहुत परिचित है और कुछ ऐसा जो आपने पहले अनुभव किया हो, केवल ये है कि न्यूरॉन्स जो एक बार में सक्रिय थे अब फिर से उसी स्थिति में सक्रिय हो रहे हैं। और इसलिए यह वास्तव में एक ही गाना सुनने जैसा है, शायद पियानो पर नहीं बजाया जाता लेकिन गिटार पर, कुछ ऐसा ही है उस गाने में, भले ही इसे दो अलग अलग यंत्रों पर बजाया जा रहा हो। इसलिए मुझे लगता है कि यह महत्वपूर्ण है कि लोग अपने nervous system के हिस्सों को समझें और यह कि इसमें केवल ब्रेन के अलावा भी बहुत कुछ शामिल है और यह भी कि ये चीजें न्यूरॉन्स और सिनेप्स हैं। लेकिन वास्तव में यह इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है इन न्यूरॉन्स की जो हमारे अनुभव को निर्धारित करते हैं। तो 1900 की शुरुआत से निश्चित रूप से बहुत कुछ हुआ है। और उस समय में 1900 के दशक की शुरुआत और अब के बीच कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं हैं जो वास्तव में इतिहास में हुआ है, जिससे हमें ये जानकारी मिली कि nervous system कैसे काम करता है। महत्वपूर्ण चीजों में से एक वास्तव में युद्ध था। जैसा कि अधिकांश लोग युद्ध में जानते हैं कि लोगों को गोली मार दी जाती है और लोग अक्सर मर जाते हैं, लेकिन कई लोगों को गोली लग जाती है पर वे मरते नहीं हैं। और प्रथम विश्व युद्ध में तोपखाने में कुछ परिवर्तन हुए, खासतौर पर गोलियों में जो एक स्थिति के लिए बनाई गई थी, जहां गोलियां शरीर और ब्रेन में प्रवेश करती थी बहुत अलग स्थानों पर और शरीर या दिमाग के दूसरी तरफ से बाहर निकल जाती थी और उस निकास स्थान पर एक बहुत छोटा सा छेद भी कर जाती थी। अब आप कहेंगे, ठीक है, ठीक है, ये कैसे संबंधित है न्यूरोसाइंस से? पिछले सालों के विपरीत जहां बहुत सारी तोपें जो गोलियों ब्रेन या शरीर में छेद बनाती थी, मुझे पता है कि यह बल्कि भीषण है, जब छेद बहुत असतत थे। वे एक बिंदु पर प्रवेश करते थे और दूसरे बिंदु पर निकल जाते थे। वे nervous system के न्यूट्रल टिश्यू के बहुत असतत टुकड़े बाहर निकलते थे या नष्ट कर देते थे। इसलिए लोग युद्ध से वापस आ रहे थे उनके ब्रेन में छेद के साथ और उनके nervous system के अन्य भागों में जो कुछ स्पेशल स्थानों तक ही सीमित थे। इसके अलावा कुछ उन्नति हुई थी हुए घावों की सफाई में, जिससे अधिक लोग जीवित थे। इसका मतलब ये था कि न्यूरोलॉजिस्ट अब रोगियों का एक ग्रुप था, वह वापस आते थे और उनके मस्तिष्क के बहुत विशिष्ट स्थानों में छेद होते थे और वे ऐसी बातें कहते थे कि ठीक है, मैं चेहरों को पहचान सकता हूं लेकिन मैं यह नहीं पहचान सकता कि वे चेहरे किसके हैं। मुझे पता है कि यह एक चेहरा है लेकिन मुझे नहीं पता कि यह किसका है, और उसके बाद वो व्यक्ति अंततः मर जाता।
तब न्यूरोलॉजिस्ट पता लगाते थे। जैसे आ, मेरे पास दस मरीज हैं। सभी ने मुझे बताया कि वे चेहरे नहीं पहचान सके, और उन सभी में बुलेट के छेद थे जो ब्रेन के एक विशेष क्षेत्र से होकर गुजरा। और इसी तरह हम बहुत कुछ जानते हैं जैसे कि कैसे विशेष मस्तिष्क क्षेत्रों के बारे में, जैसे हिप्पोकैम्पस कैसे काम करता है। वास्तव में इसके कुछ और आश्चर्यजनक उदाहरण, जहां लोग वापस आते थे और वे, उदाहरण के लिए, पूरी तरह से बड़बोलेपन में बोलते थे जबकि पहले वे सामान्य रूप से बोल सकते थे। और भले ही वे पूरी तरह से अस्पष्टता में बोल रहे थे, वे भाषा को पूरी तरह समझ सकते थे। उसी से हम उस वाणी और भाषा को जानते हैं जो वास्तव में नियंत्रित है nervous system के अलग अलग हिस्सों द्वारा। और ऐसे कई उदाहरण हैं जो लोग प्रसिद्ध लोगों के चेहरे नहीं पहचान सके या, और वो वास्तव में हमें लाता है आधुनिक समय में एक दिलचस्प उदाहरण के लिए। कई कई वर्षों बाद 2000 के दशक की शुरुआत में वास्तव में एक पेपर था जो प्रकाशित हुआ था पत्रिका नेचर, दिखा रहा था कि एक इंसान में, पूरा स्वस्थ मानव, जब व्यक्ति ने अभिनेत्री दीपिका पादुकोण की तस्वीर देखी तब एक न्यूरॉन था जो इलेक्ट्रिकल रूप से तभी सक्रिय होता था। तो वास्तव में एक न्यूरॉन जिसने दीपिका पादुकोण का रिप्रेजेंटेशन किया, न्यूरोसाइंटिस्ट दीपिका पादुकोण नामक सेल्स के बारे में जानते थे। अगर आप दीपिका पादुकोण के चेहरे को पहचान सकते हैं, आपके पास दीपिका पादुकोण न्यूरॉन्स हैं, और शायद न्यूरॉन्स भी हैं जो अन्य प्रसिद्ध और गैर प्रसिद्ध लोगों के चेहरों को पहचान सके। तो ये संकेत करता है कि हमारा ब्रेन वास्तव में हमारे अनुभव का मानचित्र है। हम दुनिया में आते हैं और हमारे दिमाग में एक विशेष प्रकार की चीजें सीखने की ओर का पक्षपात होता है। ये जानकारी प्राप्त करने के लिए तैयार है, लेकिन मस्तिष्क वास्तव में अनुभव का नक्शा है। तो आइए बात करते हैं कि वास्तव में अनुभव क्या है। आपके दिमाग के काम करने का क्या मतलब है? खैर, मुझे लगता है कि यह कहना उचित है कि nervous system वास्तव में पांच काम करता है, शायद छह। पहली सेंसेशन है। तो ये समझना जरूरी है किसी के लिए और आप सभी के लिए जो आपके nervous system को बदलना चाहते हैं या अपने nervous system को बेहतर काम करने के लिए उपकरण लगाने के लिए। To be continued in next video.